हलो गाइस हाव यू आई होप यू आ डूइंग वेल्कम टू मिशन लर्निंग तो मैं हूँ आशा और आज हम स्टार्ट करने जा रहें अपनी स्टाटिक जी के सिरेज का 29 पार्ट 28 पार्ट इसके अल्रेडी हम कवर कर चुके जो कि आप प्रीविएस वीडियो में चेक कर सकत हैं तो आज 29 पार्ट तो चलिए देख लेते हैं 29 पार्ट का फॉर्स्ट कोश्ण क्या है हमारे पास आज इस प्रसकोशन है दिब्रू जो शैक शैक पॉल नैशन पार्क के बारे में पुछ अगया है कि कहां पर लूकेट कि ऑप्शन हैं हमारे पास चैन्यू डेली वेस्प पेंगौल असाम और तमिल नादू तो यूर टाइम स्टार्ट नाव तो अंसर देख लेते हैं इसका और अंसर हमारे पास असाम जो देब्रु शेकपॉल नेशनल पार्क है नेशनल पार्क इन असाम है ठीक है और कहां पी लुकेटेड है इन विच डेस्टिक ट्रीब्रुग और तिन शुकिया डेस्टिक जो है वहाँ पी लोकेटेड है इट वस डेसाइन थी बाइस्फियर रिजर्फ इन जुलाई नाइटी नाइटी सेवन विद दी एरिया ओफ सेवन हड़न और एंटिफिव स्कॉर किलो मेटर इंक्लोडिंग दी करोर एरिया ओफ 340 स्कॉर किलो और तो डाबा जो नाश्नल पाक है उसके बारे में पूछा गया है कि कहां पी लुकेटेड है ओप्शन है हमारे पास हर्याना वेस्ट बेंगॉल महाराश्ट्रा अंत्रे लंगाना तो यह टाइम स्टार्ट्स नाव चलिए आंसर देख लेते हैं आंसर हमारे पास महाराश्ट्रा तोधाबा अंत्री जो टाइगर रिजर्वेश इस वाइल लैंस्ट चैंचुरी और चंद्रापूर डिस्टिक ऑफ महाराश्ट्रा स्टेट जो इंडिया की इट इस महाराश्टा ओल्डेस्ट अन लार्जेस् 55 में रिजर्व इंक्लूड दी तोड़ाबा नाशनल पार्क और अंधेरी वाइडलाफ सेंचरी दी रिजर्व कंसेस्ट ओफ 577.96 स्क्रा किलोमेटर छेक है और रिजर्व फॉरेस्ट 32.51 स्क्रा किलोमेटर अफ दी प्रोडेक्टेट फॉरेस्ट अगला कोशन चेक कर लेते हैं थर्ड कोशन क्या है हमारे पास पैंच नैशनल पार्क के बारे में पूछा गया कि कहां पर लुकेटेड है ऑप्शन है हमारे पास अरुनाचर परदिश वेस बेंगौल मध्या परदिश यान तलंगाना सुई योर टाइम स्टार्ट नाव तो चलिए अंसर देख लेते हैं अंसर है हमारे पास मध्या परदिश जो पैंच नैशनल पार्क है इस नैशनल पार्क इन इंडिया समध्या परदिश इस्टाबलिश कब किया गया था 9075 में with the area of 257.26 km, it enclosed the Pench Tiger Reserve and drive its name from Pench River that flows through the park from the north and south dividing the park into almost equal western and eastern halves, the well forest area of First Yoni and the Chindwara district respectively, it was declared a century in in 1965 raised to the status of National Park in 1975 and enlisted in as a Tiger Reserve in 1992 अगला question check कर लेते, fourth question क्या हमारे पास, fourth question है बंदवा कर जो नैशनल पार्क है उसके बारे में पूछा किया कि कहां पी लोकेटेड है, options है हमारे पास जार्खन, मध्या परदेश, न्यू डेली and Tamil Nadu, so your time starts now answer देख लेते हैं, answer है हमारे पास, मध्या परदेश, जो बंदवा कर नैशनल पार्क है, नैशनल पार्क लोकेटेड इन ओमेरिया डिस्टिक ओफ मध्या परदेश, बंदवागर विद एरिया ओफ 105 स्कूर किलोमेटर, वज डिकलेर नैशनल पार्क इन नाइटी सिक्स्टि एच और देन बिकम ए टाइगर रिजर्व इन नाइटी स्कूर किलोमेटर, ठीक है, फिफ्ट कोस्टिन चेक कर लेते हैं, जो वीर इस वार्कर इंटरनाशनल एरिपोर्ट है, कहां पी लुकेटेड है, ओप्शन जे हमारे पास, करनाट का, आंडवान, निकोबार, डेली या तेलंगाना, तो यह टाइम स्टार्ट नाव, तो आंसर देख लेते हैं, आंसर है हमारे पास, आंडवान, निकोबार, यह बिसिकली स्टेट नी युनें टरिटिर्व में लुकेटेड है, वीर सरकर नेशनल, इंटरनाशनल एरिपोर्ट, अलसो नोन is support Blair airport, is the custom airport, located two kilometers south of the Port Blair and is the main airport in the Andaman, and Nicobar Island of India. औरिजिनली क्या जाना जाता है इसको पोर्ट ब्लेर एरपोर्ट इट वोज री नेम्ड इन 2002 आफ्टर दी फ्रीडम फाइटर वेंग्यार दामोधर सवाकर हूँ हैड बीन डेटेंड इन दी सेललर जेल इन इन दी सिटी फोर टैन यूर्स ठीक है सिक्स कोश्चन चेक कर लेते हैं राजीवगंती इंटरनाशनल एरपोर्ट के बारे में पूछा गया कि कहां पे लुक्याड़ेड है ऑप्शन से हमारे पास करनाथ का पंजाग तेलंगाना एंड तमिल नाडू तो यूर टाइम स्टार्ट नाव आंसर देख लेते हैं आंसर है अमारी पास तेलंगाना तेलंगाना में लोकेटेड एं राजीवगंती इंटरनाशनल एरपोर्ट इसा इंटरनाशनल सौट किसको करता है है हैधराबाद कैपिटल ओफ इंडियन स्टेट अफ तेलंगाना इस लोकेटेड इन दी श्यम्शाबाद अबाउट 24 किलोमेटर साउथ ओफ दी हैधराबाद इट वोज ओपन 23 मार्च 2008 तो रुपलेज दी बैंगुबेंट एरपोर्ट इस नेम्ड आफ्टर राजीव घंदी फॉर्मर प्राइम नेस्टर ओफ इंडिया ठीक है उनके नाम परदेश गुजरात मध्या परदेश और बिहार तो यह टाइम स्टार्ट नाव अंसर देख लेते हैं अंसर हमारे पास मध्या परदेश में लोकेटेड जो राजाभो एरपोर्ट है इस अ प्राइमरी एरपोर्ट सर्विंग दी भॉपाल कैपिटल ओफ इंडियन स्टेट अंध्या परदेश नेम्ड आफ्टर दी तैंथ सेंचुरी प्रमारा केंग राजा भोज इस दी सेकेंड बीजियस्ट एरपोर्ट इंदी मध्या परदेश आफ्टर दी देवी अहिल्या भाई हॉल के रएरपोर्ट इन दौर टेक्ट एट कोशिन हमारा लेंक्षियान फॉ तो आंसर देख लिए हमारे पास मध्या परदेश नोहकाली खाई फॉल जो है टॉलेस्ट प्लंग वाटर फॉल एन इंडिया इसकी 340 मीटर दी फॉटर फॉल इस लोकेटिर इन दी इंडियान स्टेट ओफ मेघालिया नियर दी चेरा पुंजी वन ओफ दी वेटेस्ट प् फॉल जै आर फेट बाई दी रेंड वाटर कोलेक्टेड ओन दी सॉमिट फॉर दी कंपारिटिवली कंपारिटिवली स्मॉल प्लेटू एन डेक्रीज इन दी पावर दूरिं दी ड्राइ सीजन फ्रॉम दी देसमबर तो फैबरेरी बिलो दी फॉल आइस प्लंग पूल और यूर टाइम स्टाट्स नाओ अंसर देख लेते हैं अंसर है हमारी पास चतीजगर सो चतीजगर में लोकेटर है जी जो चित्रा कोर्ट फॉल्स है उसको इन स्पेलिंग्स के नाम से भी जना दाता है हंदी में भी लिखा हूँ है इस नाच्रोल वाटर फॉल ऑन दी इं इंडियन स्टेट ओफ चतीजगर चीक है चतीजगर में लोकेटर है हाइट कितनी है इसकी 200 मीटर अगला कोश्चन चेक कर लेते हैं टेंथ कोश्चन क्या है हमारा कोट कोटालम पॉल्स कहां पर लोकेट रहे हैं ऑप्शन है हमारे पास में जोरम हर्याना तामिल नाडू ए जो कोटलियाम इस दे पंचायल टाउन है सिचुवेटर का है मीन एलिवेशन ओफ वन सिक्स्टी मीटर ओन दी वेस्टन घाट इन दी तेनकाशी डिस्टिक ऑफ तामिल नाडू इंडिया कोटलियाम पॉल इस दी चितर रिवर चितर रिवर इस अ मेजर टोरिस्ट अट्राक इप आटो इंडियाम इन च्ट वीडियो थैंक यू आडियो अटोर वाची